हेलो नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बात करने वाले हैं कि kya samvidhan ko badla ja sakta hai या नहीं बदला जा सकता है। क्या अगर सरकार चाहे और तो सरकार चाहकर अगर पूर्ण बहुमत में आ जाए, संसद में दोनों सदनों में बहुमत आ गया, राज्यसभा लोकसभा में दोनों में बहुमत में आ गई, तो क्या अगर चाह देगी तो संविधान को बदली बदला जा सकता है? क्या संविधान को अपने अनुसार कर सकती है? क्या नागरिकों के कर्तव्यों का <clears throat> खात्मा किया जा सकता है इत्यादि के बारे में। तो kya samvidhan ko badla ja sakta hai कि नहीं बदला जा सकता है, इसके संबंध में सुप्रीम कोर्ट की क्या, इसके संबंध में सुप्रीम कोर्ट की क्या अधिकारिता है, इसके संबंध में संविधान के अनुच्छेद क्या कहते हैं, संविधान क्या कहता है इत्यादि सब कुछ के बारे में आपको जानकारी देंगे। तो Video को पूरा देखें, Video को शेयर कर दें, लाइक भी कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं है सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव Video आपको समय समय से मिलते रहें। देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। इसके संबंध में हम लोग पढ़ने से पहले आपको बता दूं कि क्या क्या इसके बारे में बात करने वाले हैं। टॉपिक यही है कि kya samvidhan ko badla ja sakta hai, संविधान में संशोधन किया जा सकता है। तो इसके संबंध में आर्टिकल तीन सौ अड़सठ पढ़ेंगे। केशवानंद भारती के बनाम केरल राज्य केस है उन्नीस सौ तिहत्तर का। आर्टिकल तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन भी इसमें इंटरसेक्ट करता है, तो उसके बारे में भी देखना होगा। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर इसमें किसके संबंध में क्या कहता है, और चौवालीसवां संविधान संशोधन किस प्रकार से प्रोटेक्ट करता है, और आर्टिकल तीन सौ अड़सठ अर्थात अनुच्छेद संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस क्या कहता है, इसके संबंध में ये सभी प्रावधान, ये सभी प्रावधान संविधान का संशोधन किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, इसके संदर्भ में बात करते हैं। आगे बात करते हैं ये किस प्रकार से बात करते हैं। देखिए, अगर संविधान को बदलना ही है, संविधान को बदलकर अनु-, अपने अनुसार करना ही है, सरकार अगर ऐसा करना चाहे तो दो आपको सबसे मोटे तौर पर दो रूप आपको मिल सकते हैं, दो भाग मिल सकते हैं। एक प्रारूप वो मिल सकता है, एक प्रावधान वो मिल सकता है जहां पर वर्तमान संविधान में ही अपने अनुसार बहुत अधिक संशोधन कर दे। जो संविधान है उन संविधान के प्रावधानों को ही इतना अधिक संशोधन कर दे कि एक नया संविधान जैसा हो जाए, उनके जैसा हो जाए। ऐसा हो सकता है कि उसमें बहुत ज़्यादा संशोधन कर दे और अपने अनुसार जैसा करना चाहती है वैसा कर दे उस, उसी संविधान को। दूसरी बात यह भी हो सकती है कि उस संविधान को बिल्कुल खारिज करके एक नया संविधान लिखवा दे, नया संविधान लिखवा दे और नए संविधान का निर्माण हो जाए। तो ये दो प्रावधान आपको मिल सकते हैं। तो दोनों प्रावधानों के संबंध में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उसी संविधान के संबंध में। उसके बाद देखिए, इसके संबंध में आर्टिकल तीन सौ बावन कहता है, आर्टिकल तीन सौ बावन इमरजेंसी या आपातकालीन शक्तियों के बारे में बात करता है, जिसमें तीन आधार दिए गए हैं इमरजेंसी के। या युद्ध के आधार पर इमरजेंसी लग सकती है, अगर भारत का किसी अन्य देश के साथ युद्ध प्रारंभ हो जाए तो इस आधार पर इमरजेंसी लगाया जा सकता है। बाह्य आक्रमण के आधार पर, अर्थात भारत पर कोई अन्य देश विदेशी शक्तियां आक्रमण कर दे तो इस आधार पर भी इमरजेंसी लगाया जा सकता है। और सशस्त्र विद्रोह के आधार पर, यानी कि देश के अंदर ही बहुत बड़ी कोई शस्त्र अस्त्र शस्त्र के साथ विद्रोह हो जाए, बड़ा विद्रोह हो जाए, तो उस आधार पर भी इमरजेंसी आपातकाल लगाया जा सकता है। जब आपातकाल लगाया जा सकता है तो नागरिकों की शक्तियों को शून्य किया जा-, कर दिया जाता है और नागरिकों की शक्तियां नहीं रह जाती हैं, और इसीलिए आपातकाल लगाया भी जाता है।
मूल अधिकार इत्यादि सब मिट्टी में मिल जाते हैं। इसी के संबंध में चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर बात करता है। चौवालीसवां संशोधन से पहले जब इंदिरा उन्नीस सौ छिहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार ने उन्नीस सौ पचहत्तर में जब राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात जब लगाया था, इमरजेंसी लगाया था, तो उस समय सशस्त्र विद्रोह शब्द नहीं था, उस समय आंतरिक अशांति थी। उस समय शब्द था आंतरिक अशांति, और आंतरिक अशांति के आधार पर उस समय लगा था। तथा <clears throat> इसीलिए चौवालीसवां संविधान संशोधन में उन्नीस सौ अठहत्तर की जनता पार्टी की सरकार जब पहली बार बनी तो मोरारजी देसाई ने क्या किया, इसको बदलकर और आंतरिक अशांति शब्द को बदल दिया और कर दिया सशस्त्र विद्रोह। तो आज आंतरिक अशांति नहीं है, आज आंतरिक अशांति के आधार पर नहीं लग सकता इमरजेंसी, आज सशस्त्र विद्रोह के आधार पर ही लग सकता है। मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश भी जरूरी है। उस समय मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश जरूरी नहीं था, लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन ने ऐसा कर दिया कि मंत्रिमंडल के मंत्रिमंडल का मतलब मंत्री चार प्रकार के होते हैं, और जो सबसे प्रमुख होता है, जो मंत्रालय का प्रमुख होता है, जिसे कैबिनेट मंत्री कहते हैं, उनका समूह मंत्रिमंडल कहलाता है। तो मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश जरूरी होता है। जैसे उन्नीस सौ पचहत्तर में जब इमरजेंसी लगी तो उस समय इमरजेंसी लगी थी तो क्या हुआ था, आंतरिक अशांति की जगह पर आंतरिक अशांति के आधार पर लगा था, यानी कि देश में अशांति छा गई है तो इमरजेंसी लगाते हैं। राष्ट्रपति ने पूछा कि क्या मंत्रिमंडल से सलाह ली ले ली गई है, तो उन्होंने कहा कि हाँ ले ली गई है। इसीलिए और जब टीवी पर आया तो बाद में लोगों को पता चला कि अरे यार हम भी सलाह दिए हैं, हमें तो पता ही नहीं है कि हम भी जो है कि सिफारिश किए हैं। तो इसलिए कहा गया कि नहीं, लिखित सिफारिश होना चाहिए सभी मंत्रियों का, यानी कि जो भी कैबिनेट स्तर के मंत्री हैं उनका लिखित रूप में सिफारिश होगा तब माना जाएगा कि सलाह दिए हैं। तो इसलिए आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत होता क्या है कि उसके अंतर्गत राज्यों के विधानमंडल की शक्तियां भी कम कर दी जाती हैं, नागरिक की कम तो गिर जाती हैं। इस आधार पर जो है कि राज्य सूची के विषय पर कानून भी बना सकती है संसद, इस इस प्रकार के प्रावधान होते हैं, तो इसलिए शक्तियां छीनी जाती है। आर्टिकल इसी प्रकार से होता है। आर्टिकल तीन सौ छप्पन इतना बड़ा नहीं होता ना, इतना जबरदस्त इमरजेंसी नहीं है। ये राष्ट्रपति शासन के बारे में बात करता है कि किसी संविधान अगर अगर संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार नहीं चलाया जा सकता है तो वहां पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। राष्ट्रपति शासन लगाने पर विधानमंडल की शक्तियां केंद्र में चली जाती हैं और राज्य सूची के विषय पर संबंधित केंद्र राज्य सूची के विषय पर केंद्र कानून बना लेता है, तो इसलिए वहां का कानून बना सकता है। आर्टिकल तीन सौ पैंसठ भी इसके संबंध में प्रावधान करता है। तीन सौ पैंसठ कहता है कि तीन सौ पैंसठ कहता है कि केंद्र को अधिकार है कि राज्य को कोई भी निर्देश दे सकता है, राज्य को किसी प्रकार का निर्देश दे देगा केंद्र, और केंद्र निर्देश देगा तो राज्य को मजबूरी हो जाएगी उसका पालन करना, और अगर नहीं पालन करता है तो तीन सौ छप्पन लग जाएगा। इसके बारे में तो इसका इसका चलिए लग तो जाएगा इन दोनों का, लेकिन दोनों को लगने से फर्क क्या पड़ता है? फर्क ये पड़ता है कि राज्य की शक्तियां केंद्र में चली जाती हैं तो राज्य के जो सूची, राज्य सूची का विषय होता है उस पर भी केंद्र कानून बना लेता है, तो इसलिए ये शक्तियां हो जाती है। आगे बात करते हैं बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर।
इसमें संविधान संशोधन को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं किया सकता। बयालीसवां संविधान संशोधन इतना बड़ा संविधान संशोधन था कि उस संविधान संशोधन को लोगों ने मिनी कॉन्स्टिट्यूशन या लघु संविधान कह दिया, इतना बड़ा संशोधन हुआ था। लेकिन इस संदर्भ में जो है उसी के बारे में हम बात कर रहे हैं अभी फिलहाल। तो <clears throat> बयालीसवां संविधान संशोधन में एक संशोधन यह भी किया गया कि अगर किसी प्रकार का संविधान में संशोधन किया जाता है या संवैधानिक संशोधन किया जा सकता है, किया जाता है, तो उसको सुप्रीम कोर्ट रिव्यू नहीं कर पाएगी, उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता है। तो संविधान में संशोधन को चैलेंज नहीं किया जाएगा। इसी चीज को उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जनता पार्टी की सरकार ने, मोरारजी देसाई की सरकार ने कैंसिल कर दिया इस प्रावधान को, सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं करने वाले प्रावधान को कैंसिल कर दिया। तो आज का क्या है, आज बात यह है तो कि आज, आज प्रावधान क्या है, आज प्रावधान यह है कि आप संविधान में संशोधन करते हैं तो भी उस पर न्यायिक समीक्षा की जाएगी और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर सक, किया जा सकता है उसको, और सुप्रीम कोर्ट उस पर न्यायिक समीक्षा कर सकता है। आज ये प्रावधान है। केशवानंद भारती केस बनाम केरल राज्य, एक केस था केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। भूमि अधिग्रहण के संबंध में जब कानून आया था तो भूमि ग्रहण भूमि अधिग्रहण के संबंध में जब केरल में एक मठ था, उस मठ के हजार सैकड़ों एकड़ भूमि को अधिग्रहित कर लिया गया, केरल सरकार के द्वारा अधिग्रहित कर लिया गया। और जब अधिग्रहित कर लिया गया तो वहां पर एक मठ था और मठ के मठाधीश थे, अध्यक्ष थे जो मठ के, केशवानंद भारती, उन्होंने इसे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया कि अनुच्छेद 26 के तहत हमें अधिकार है कि हम किसी भी धर्म को मानने के लिए उसके संविधानिक प्रावधानों के अनुरूप उसके लिए हम व्यवस्था कर सकते हैं। तो अनुच्छेद 26 को लेकर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए केशवानंद भारती। वही विवाद हुआ केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, जो उन्नीस सौ तिहत्तर का विवाद था। इतना बड़ा विवाद था कि इसको सुलझाने के लिए तेरह जजों की बेंच आज बैठी थी। आज तक की सबसे बड़ी बेंच बैठी है तेरह जजों की बेंच, जो केशवानंद भारती केरल राज्य वर्सेस केरल राज्य केस में बैठी थी, तेरह जजों की बेंच। तो तेरह जजों की बेंच बैठी थी, इसमें बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत दिया था। जब तेरह जजों की बेंच बैठी थी तो इसमें, क्योंकि इसमें वोटिंग भी हुई थी ना, इसे इनमें जजों को निर्णय जो आया था सात छः से आया था, यानी कि सात लोग इसके पक्ष में निर्णय थे दिए और छह लोग केशवानंद को, छह केशवानंद के भारती के पक्ष में निर्णय थे और सात लोग केरल राज्य के संबंध में, यानी कि केशवानंद हार गए बाद में। लेकिन ये निर्णय बहुत जो है कि माइनर डिफरेंस से था, माइनर डिफरेंस से। इसको इसको निर्णय देने से पहले कई महीनों तक इस पर लगातार सुनवाई होती रही। इतना इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण केस था, ये इतना महत्वपूर्ण है कि पूरे संवैधानिक प्रावधानों को, संविधान के ढांचा को बदल कर रख दिया इसने। भले ही केशवानंद हार गए लेकिन संवैधानिक प्रावधानों को बदल दिया और केशवानंद, इस केस ने केशवानंद को हमेशा हमेशा के लिए अमर कर दिया।
इसके संबंध में जब केशवानंद भारती केस का विवाद चल रहा था, सुनवाई चल रही थी, तो कई देशों के संविधान का अध्ययन किया गया था। उसी में पाया गया था कि हिटलर जर्मनी के चांसलर, हिटलर चांसलर कैसे बना था, उसमें प्रावधान था कि टू थर्ड यानी कि विशेष बहुमत से किसी भी संशोधन के, किसी प्रकार का संशोधन किया सकता है, और उसी प्रकार का उसने संशोधन किया था दो बटा तीन संशोधन, विशेष बहुमत से संशोधन करके और वो राजतंत्र को तानाशाही व्यवस्था में परिवर्तित कर दिया था। तो इसी आधार को कहीं ऐसा भारत में कभी ऐसा ना हो जाए, इसी आधार पर सुप्रीम कोर्ट के में एक विचार किया गया जिसे बेसिक स्ट्रक्चर ले लिया गया कि बेसिक स्ट्रक्चर, मूल ढांचा, मूल ढांचा के अंतर्गत बताया गया कि मूल ढांचा वो जो होगी, मूल ढांचा के अंतर्गत बताया गया कि संसद जो है कि संविधान में संशोधन कर सकती है, कहीं भी संशोधन कर सकती है, लेकिन अगर कहीं मूल ढांचा या बेसिक स्ट्रक्चर पाया जाता है तो वहां संविधान में संशोधन नहीं हो सकता है। जैसे बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है? बेसिक स्ट्रक्चर वो है कि संविधान निर्माताओं ने, यानी संविधान का निर्माण करने वाले सदस्यों ने, संविधान निर्माताओं ने संविधान का निर्माण करते समय जिस प्रावधान को अपने मस्तिष्क में रखकर संविधान का निर्माण किया था उस प्रावधान को बेसिक स्ट्रक्चर माना जाएगा। जैसे मौलिक अधिकार, नागरिकों को मौलिक अधिकार देना उनका उद्देश्य था, इसलिए मौलिक अधिकार एक बेसिक स्ट्रक्चर होगा और इसमें बदलाव नहीं किया जा सकता है, और किया भी जाए तो निगेटिव बदलाव नहीं, पॉजिटिव बदलाव किया जा सकता है, निगेटिव नहीं किया जा सकता है। इसी प्रकार से गणतंत्र व्यवस्था, अगर गणतंत्र को राजतंत्र करना चाहे सरकार तो नहीं कर सकती है, क्योंकि बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत हो जाएगा ये। <clears throat> संविधान की सर्वोच्चता, जैसे हमारे भारत में जिस जिस प्रकार से ब्रिटेन में संसद ही सर्वोच्च होती है, अमेरिका में न्यायपालिका सर्वोच्च होती है, हमारे भारत में न तो संसद सर्वोच्च है न ही न्यायपालिका, इसमें संविधान की सर्वोच्चता की बात की गई है। और क्योंकि संविधान सबसे सर्वोच्च है और संविधान की व्याख्या करने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट को है, इसलिए व्यवहार में सुप्रीम कोर्ट को सर्वोच्चता मिल जाती है, लेकिन संविधान की सर्वोच्चता की बात की गई है, इसलिए संविधान की सर्वोच्चता को बदला नहीं जा सकता, ये बेसिक स्ट्रक्चर हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट का व्याख्या, यानी कि संविधान की व्याख्या करने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट को है और संविधान की व्याख्या सुप्रीम कोर्ट ही करेगा। ये संविधान की व्याख्या न्यायपालिका अर्थात सुप्रीम कोर्ट करेगा, ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है। लोकतंत्र, हमने अभी बताया, लोकतंत्र को अगर <clears throat> राजतंत्र करना चाहें तो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि लोकतंत्र हमारे संविधान निर्माताओं ने जब संविधान का निर्माण किया तो लोकतंत्र को अपने मस्तिष्क में बैठाकर संविधान बनाया था, इसलिए लोकतंत्र एक मूल ढांचा का सिद्धांत होगा। संसदीय व्यवस्था, संसदीय व्यवस्था के बारे में, संसदीय व्यवस्था, अगर संसदीय व्यवस्था को बदलकर अध्यक्षीय व्यवस्था करना चाहें तो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि संसदीय व्यवस्था एक मूल ढांचा का सिद्धांत है। पंथ निरपेक्ष, हालांकि पंथ निरपेक्षता शब्द बाद में जोड़ा गया है, लेकिन संविधान निर्माताओं ने जगह जगह संविधान में, जैसे अनुच्छेद 25 में, अनुच्छेद 26 में, इस प्रकार से जगह जगह धर्मनिरपेक्षता पंथ निरपेक्षता के प्रावधान इनडायरेक्ट रूप से मिले हैं, इसलिए पंथ निरपेक्षता भी एक मूल ढांचा होगा।
न्यायिक समीक्षा, यानी कि किसी कानून की न्यायिक समीक्षा कर लेना, उस वो कानून जो है कि जनता के संबंध में है कि नहीं, किसी के अधिकारों को हनन करता है कि नहीं करता है, इसके संबंध में उसकी समीक्षा करना, न्यायिक समीक्षा, ये एक बेसिक स्ट्रक्चर होगा। न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायपालिका स्वतंत्र होगी और वो किसी सरकार के अधीन काम नहीं करेगी, सरकार के राज्य के अधीन काम नहीं करेगी, वो स्वतंत्र रूप से काम करेगी। ये न्यायपालिका की स्वतंत्रता है और एक बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत है। संघीय व्यवस्था, संघीय व्यवस्था भी बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत है। तो ये सब बेसिक स्ट्रक्चर के सिद्धांत है, इसमें बदलाव नहीं किया जा सकता है। अगर पहला हमने बताया कि संविधान में संशोधन करना है, दो चीजें, या तो उसी संविधान में बहुत ज्यादा संशोधन कर दे या तो नया संविधान लिख दे। अगर उसी संविधान में बहुत ज्यादा संशोधन करना है तो ये सब अड़ंगे लगाएंगे, आप संशोधन नहीं कर पाएंगे। अनुच्छेद 138 कहता है, अनुच्छेद देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने ये बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत दिया है। सुप्रीम कोर्ट के तेरह जजों ने मिलकर बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत दिया है और इसमें यानी कि तेरह जजों की बेंच ने इसमें 138 संविधान कहता, संविधान का एक अनुच्छेद है 138, 138 कहता है कि सुप्रीम कोर्ट की अधिकारिता में केवल वृद्धि की जा सकती है, सुप्रीम कोर्ट की अधिकारिता में कमी नहीं की जा सकती है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट को जो आज पावर दी गई है, जितना पावर, कल के संबंध में उसकी पावर में चेंज करना चाहें तो उसकी पावर को बढ़ा सकते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पावर को घटा नहीं सकते, अर्थात न्यायपालिका के पावर को घटा नहीं सकते, केवल बढ़ा सकते हैं। तो 138 कहता है सुप्रीम कोर्ट की अधिकारिता में केवल वृद्धि की जा सकती, कमी नहीं की जा सकती है। केशवानंद भारती केस, जो केशवानंद भारती केस में बेसिक स्ट्रक्चर है, अगर बेसिक स्ट्रक्चर को ही खत्म करना चाहे तो उससे पहली बात कि संविधान में संविधान के संवैधानिक संशोधन के तहत तो नहीं किया जा सकता है बेसिक स्ट्रक्चर खत्म, क्योंकि ये सब बेसिक स्ट्रक्चर में इसमें किसी भी प्रावधान को खत्म नहीं किया जा सकता है, पहली बात तो ये है। दूसरी बात, अगर संविधान का संशोधन लाकर, एक अलग से संविधान संशोधन लाकर इस बेसिक स्ट्रक्चर शब्द को ही खत्म किया जाए तो क्या होगा? तो भी नहीं कर सकते बेसिक स्ट्रक्चर शब्द को, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो भी निर्णय देता है वो पूरे देश के लिए कानून बन जाता है। सुप्रीम कोर्ट का निर्णय पूरे देश के लिए कानून बन जाता है अपने आप ही, तो इसलिए ये एक कानून बन गया अपने आप ही, अपने आप कानून बन गया। जब कानून बन गया तो कानून को आप उल्लंघन नहीं कर सकते, इसलिए ऐसा नहीं कर सकते, संविधान संशोधन लाकर बेसिक स्ट्रक्चर खत्म नहीं कर सकते। हाँ, एक प्रावधान है, एक रास्ता है इसको खत्म करने का कि जजों की बेंच बैठे, जजों की बेंच बैठे, सुप्रीम कोर्ट के जजों की बेंच बैठे और जजों की बेंच ही इस बेसिक स्ट्रक्चर के सिद्धांत को खत्म कर दे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जजों को, किसी बेंच को अधिकार है कि वो अपने ही फैसले पर पुनर्विचार कर सकती है, उन्हें अधिकार है कि अपने ही फैसले पर पुनर्विचार कर सकती है और उनमें संशोधन भी कर सकती है। तो अगर ऐसा हो कि सुप्रीम कोर्ट के जज ही मिलकर और इस, इसको खत्म करें तो कर सकते हैं, लेकिन लेकिन उसमें भी समस्या यह है कि तेरह जजों की बेंच, बेंच यहां पर बैठी है तो तेरह से अधिक जजों ही कर पाएंगे इस पर, और जजों की संख्या केवल विषम में होती है, सम में नहीं होती है।
इसलिए पंद्रह से कम जज होंगे तो इसको खत्म नहीं कर सकते। एक साथ पंद्रह जजों की बेंच बैठेगी, कम से कम पंद्रह, एक साथ पंद्रह जजों की बेंच बैठेगी इस पर, और वो पंद्रह जजों की बेंच इसको खत्म करना चाहे तो खत्म कर सकती है। तो उसके बाद संसद इस पर कानून बनाए, बना सकती है, बदल सकती है। तो सबसे पहला काम ये होगा कि इस बेसिक स्ट्रक्चर को खत्म करना होगा। बेसिक स्ट्रक्चर को खत्म कौन कर पाएगी? केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट कर पाएगी और कोई नहीं कर पाएगा। सुप्रीम कोर्ट में कम से कम पंद्रह जज होंगे तभी कर पाएंगे, इससे कम जज कम कर भी नहीं पाएंगे इसको खत्म। दूसरी बात, एक सौ अड़तीस आप ये भी नहीं कर सकते हैं कि सुप्रीम एक सौ अड़तीस आ जाएगा बीच में, आप ये भी नहीं कर सकते उसकी पावर को कम कर लें, सुप्रीम कोर्ट को संविधान में संशोधन करके पावर को कम कर दे, ये भी नहीं कर सकते। एक सौ अड़तीस इसमें अड़ंगा लगा देगा, एक सौ अड़तीस अड़ंगा लगा के और जो है कि वो भी मना कर देगा, तो वो भी नहीं कर सकते हैं आप। तीसरी बात यह है, तीसरी बात यह है कि यहाँ पर जो हमने बात किया था कि चलो संविधान में संशोधन तो नहीं कर सकते, संविधान में संशोधन नहीं कर सकते, बीच में केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का बेसिक स्ट्रक्चर आ जाता है, बीच में एक सौ अड़तीस आ जाता है, बीच में चौवालीसवां संविधान संशोधन आ जाता है, बीच में बहुत सारी चीजें अड़ंगा लगा देती है, आप नहीं कर सकते। और सबसे महत्वपूर्ण चीज आती है बेसिक स्ट्रक्चर, मूल ढांचा का सिद्धांत। तो इसलिए आप संविधान में संशोधन अपने अनुसार तो नहीं कर सकते, थोड़ा बहुत कर सकते हैं, जहां पर बेसिक स्ट्रक्चर नहीं बताया गया वहां पर कर सकते हैं, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर के अनुसार अपने अनुसार जो, जो कुछ भी चाहें वो वो सब तो नहीं कर सकते, तो इसमें संशोधन तो नहीं हो सकता। दूसरी बात है कि क्या नया संविधान, इसको खत्म करके नया संविधान का निर्माण किया जा सकता है? नया संविधान का निर्माण किया सकता है? तो देखिए, नया संविधान का जब निर्माण करना होगा, नया संविधान का निर्माण करना होगा तो वो भी एक कानून होगा। नया संविधान जो बनेगा वो भी एक क्या होगा? कानून होगा, क्योंकि उस नया संविधान एक कानून होगा, लेकिन एक ऐसा कानून होगा जिस कानून के ऊपर कोई कानून नहीं होगा। लेकिन जब तक नया कानून नहीं बनेगा तब तक संविधान ही कानून होगा। जो वर्तमान का संविधान है वही कानून होगा। और वर्तमान के संविधान में बेसिक स्ट्रक्चर अभी देखें, बेसिक स्ट्रक्चर अड़ंगा लगाएगा, तो बेसिक स्ट्रक्चर को खत्म करना होगा और उसको खत्म करने के लिए कम से कम पंद्रह जज चाहिए सुप्रीम कोर्ट के, तो इसलिए उसको खत्म करना होगा। नया संविधान अगर बनाना है, अगर नया संविधान बनाना है तो सबसे पहले तो आपको संविधान सभा बैठानी पड़ेगी। सबसे पहले आपको संविधान सभा बैठानी पड़ेगी। संविधान सभा, सबसे पहले संविधान सभा बैठानी पड़ेगी और संविधान सभा बैठाकर संविधान सभा के द्वारा संविधान का निर्माण किया जाएगा, जो विशेष बहुमत से बैठ सकता है। विशेष बहुमत से संविधान सभा बैठेगी और इसमें संविधान का निर्माण किया जाएगा। उसके तहत जो संविधान के तहत जो नया संविधान बनेगा, नया संविधान, वो भी अब इस इस बेसिक स्ट्रक्चर में नहीं आएगा।
नया संविधान जो है इस बेसिक स्ट्रक्चर में नहीं आएगा, क्योंकि बेसिक स्ट्रक्चर में तो जो वर्तमान का संविधान वही आता है ना, उसी के प्रावधान आते हैं बेसिक स्ट्रक्चर में। जब नया संविधान, संविधान सभा का गठन किया जाएगा, सबसे पहले संसद का निर्माण हो जाएगा, संसद में, संसद का पार्लियामेंट में लोकसभा और राज्यसभा दोनों विशेष बहुमत किसी सरकार को प्राप्त हो जाएगी, तो एक संविधान सभा का गठन करेगी, देश में चुनाव करवाएगी, संविधान सभा के लिए अलग से चुनाव करवाना पड़ेगा, देश में अलग से चुनाव करवाना पड़ेगा संविधान सभा के लिए, और संविधान सभा के लिए अलग चुनाव करना होगा, और वो अलग से संविधान सभा होगी जो संविधान का निर्माण करेगी। और जब संविधान का निर्माण करेगी तो वो संविधान जो है उस संविधान के प्रावधान इस बेसिक स्ट्रक्चर में नहीं आएंगे, इस बेसिक स्ट्रक्चर से बाहर होंगे। तो वो संविधान क्या लागू हो सकता है? यहां पर एक चीज और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, केशवानंद भारती केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक चीज और कहा था कि बेसिक स्ट्रक्चर ये केवल उदाहरण मात्र हैं, ये केवल उदाहरण मात्र हैं। बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत, मूल स्ट्रक्चर का, मूल ढांचा का सिद्धांत ये केवल एक उदाहरण मात्र है, इसलिए ये पूरा का पूरा बेसिक स्ट्रक्चर को डिफाइन नहीं किया गया है, अतः समय समय से डिफाइन किया जाएगा। बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत समय समय से डिफाइन किया जाएगा, क्योंकि अलग अलग मैटर में अलग अलग प्रकार के प्रावधान आते हैं, अतः बेसिक स्ट्रक्चर समय समय से डिफाइन किया जाएगा। तो ये पूरी तरह से डिफाइंड नहीं है बेसिक स्ट्रक्चर, आगे भी बेसिक स्ट्रक्चर इससे आगे भी हो सकता है बेसिक स्ट्रक्चर, उनके कहने का ये मतलब है। तो जब नया संविधान का निर्माण किया जाएगा, नया संविधान जब बनेगा, जब नया संविधान बनेगा तो नया संविधान में भी सुप्रीम कोर्ट का अधिकारिता होगी उस संविधान में, वो हो सकता है कि बेसिक स्ट्रक्चर में डाल दे उसको भी, उसको बेसिक स्ट्रक्चर, हालांकि अभी फिलहाल नहीं है, वो बेसिक स्ट्रक्चर में नहीं आएगा, लेकिन क्योंकि संविधान का व्याख्या करने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट को होता है, तो इसलिए वो चाहे तो व्याख्या उसको नया कानून को भी, यानी कि नया संविधान को भी उसके कुछ प्रावधानों को बेसिक स्ट्रक्चर में डाल दे और उसको खारिज कर दे। जैसे कि एनजेसी को किया गया 2015 में, एनजेसी न्यायिक नियुक्ति आयोग, इसके प्रावधानों को खारिज कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, ये बताकर कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता है और न्यायपालिका में सरकार हस्तक्षेप नहीं कर सकती है, इसलिए न्यायपालिका की स्वतंत्रता बेसिक स्ट्रक्चर है, अतः नहीं कर सकती है, इसलिए उसने खारिज कर दिया था। इसी प्रकार से खारिज ये भी कानून कर सकती है। तो इसलिए रिजल्टेंट हमें क्या मिला? रिजल्टेंट हमें ये मिला कि सरकार अगर चाहे, देखिए जबरदस्ती की बात अलग होती है, बाकी कानून की बात अलग होती है। जबरदस्ती का मतलब कि देश में एक शीत युद्ध हो जाए, अगर शीत युद्ध के द्वारा, युद्ध के द्वारा, शीत युद्ध के तहत द्वारा, शीत युद्ध का मतलब कि देश के अंदर कोई युद्ध हो जाए, यानी कि संसद के में और न्यायपालिका में, सुप्रीम कोर्ट में, यानी कि न्यायपालिका में और विधायिका में एक युद्ध हो जाए, ऐसा युद्ध हो जाए, वो अपनी पावर का इस्तेमाल करे, अपने पावर का इस्तेमाल करे, और जो है कि वो भी कानून से बाहर जाकर काम करे, वो भी कानून से बाहर जाकर करे, इस प्रकार से एक शीत युद्ध चल जाए तो वो अलग बात है। युद्ध करके तो कोई किस पर, किसी पर अधिकार कर ले वो अलग बात है, लेकिन संविधान, लेकिन जो प्रावधान है फिलहाल, प्रावधानों के अधीन अगर संविधान संशोधन की बात है तो संविधान संशोधन को नहीं किया जा सकता है। संविधान में संशोधन उस प्रकार से नहीं किया जा सकता है। जब भी संशोधन किया जाएगा तो बेसिक स्ट्रक्चर को ध्यान में रखकर ही करना पड़ेगा।
और अगर ऐसा नहीं होता है, अगर ऐसा नहीं करना है तो सुप्रीम कोर्ट को अपने मिलाना पड़ेगा, कम से कम पंद्रह जजों की बेंच बैठाकर उसमें सबसे पहले खत्म करना पड़ेगा बेसिक स्ट्रक्चर को। बिना बेसिक स्ट्रक्चर को खत्म किए ऐसा नहीं किया जा सकता है। Video अच्छी लगी तो Video को लाइक कर दीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा इसको। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेगा, जैसे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव Video आपको समय समय से मिल जाए। धन्यवाद।